पूछा जा रहा है। पूछा जा रहा है 2 सितंबर 2024 को राजस्थान में कितने नए नगर निगम बनाए गए हैं? यानी 2 सितंबर 2024 को राजस्थान में कितने नए नगर निगम बनाए गए? देखिए, सबसे पहली बात तो कि 2 सितंबर से पहले राजस्थान में राजस्थान में कुल नवीनतम नगर निगम, देखिए राजस्थान में कुल नवीनतम जो नगर निगम बनाए गए कब? 2 सितंबर 2024 को, उनकी संख्या कितनी है? तो आप कहेंगे सर दो। कौन कौन से दो? तो आप कहेंगे सर एक तो है भीलवाड़ा और एक याद रखिएगा पाली। तो राजस्थान के अंदर दो नवीन नगर निगम, एक पाली और एक याद रखिएगा कौन सा? भीलवाड़ा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहां पर डी। लेकिन लेकिन इससे पहले याद रखिएगा राजस्थान में कुल राजस्थान में कुल कितने नगर निगम थे इससे पहले? कितने नगर निगम थे ये आपको कमेंट करके बताना। भाई ये तो अब नवीनतम बने भीलवाड़ा और पाली, इससे पहले राजस्थान में कुल कितने नगर निगम थे ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है, कि राजस्थान में कुल कितने नगर निगम थे। जैसे आपको पता हो तो राजस्थान के अंदर पहले सात संभाग हुआ करते थे, अब वर्तमान के अंदर कितने संभाग हैं? दस। जैसे राजस्थान में पहले तैंतीस जिले हुआ करते थे, अब कितने हैं? पचास जिले। उसी प्रकार राजस्थान में पहले कुल कितने नगर निगम थे और अब आपको पता हो 2 सितंबर 2024 को राजस्थान में कितने नए नगर निगम बनाए गए हैं? याद रखिएगा दो, एक भीलवाड़ा और एक पाली, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? D is the correct answer. और वैसे भी आपको पता हो तो बजट में ये घोषणा हुई थी, बजट में ये घोषणा थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन लीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे नगर पालिका से नगर परिषद में क्रमोन्नत नहीं किया गया? बहुत गहरा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। पूछा जा रहा है कि आपके सामने ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसे नगर पालिका से नगर परिषद में क्रमोन्नत नहीं किया गया? डुंडलोद, शाहपुरा, लालसोट या पुष्कर। फिर आप सभी जानते होंगे कि 2 सितंबर, ये भी घोषणा आपके 2 सितंबर 2024, 2 सितंबर 2024 को राजस्थान में तीन नए नगर परिषद बनाने की घोषणा हुई। तीन नए नगर परिषद, और ये जो तीन नए नगर परिषद बने हैं, याद रखिएगा, ये नगर पालिका से नगर परिषद बने हैं। कौन कौन से? देखिएगा, एक तो है आपके शाहपुरा। शाहपुरा जो नगर पालिका थी, अब इसे नगर परिषद के रूप में। एक याद रखिएगा लालसोट, लालसोट नगर पालिका से नगर परिषद के रूप में। और याद रखिएगा नंबर तीन पुष्कर, और पुष्कर को नगर पालिका से नगर परिषद के रूप में ये घोषणा हुई है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा कि अभी हाल ही में 2 सितंबर 2024 को राजस्थान में कितनी नई नगर परिषद, तो याद रखिएगा तीन। कौन कौन सी? शाहपुरा, लालसोट और पुष्कर, इनको नगर परिषद के रूप में। ठीक है, तो पूछा गया था, नहीं किया गया, वह है डुंडलोद, याद रखिएगा। ठीक है, डुंडलोद वैसे कहाँ है तो आप जानते ही हैं, झुंझुनू में। डुंडलोद कहां पर है, याद रखिएगा झुंझुनू के अंदर। वैसे आपने नाम सुने होंगे कभी, शेखावटी के पंचपाणे, शेखावटी के पंचपाणे क्या होते हैं वैसे ये पंचपाणे, तो याद रखिएगा शेखावटी की जो पांच जागीर होती है ना, पांच जागीर, उन्हें कहा गया है पंचपाणे। ठीक है, इंपॉर्टेंट। अब कौन कौन सी पांच जागीर हैं तो देखिएगा, मलसीसर, मंडावा, ये डुंडलोद, बिसऊ और याद रखिएगा नवलगढ़, बिसऊ और नवलगढ़। ठीक है, तो ये पांच शेखावटी की पांच जागीरें हैं जिन्हें क्या कहते हैं, पंचपाणे। ठीक है, तो इसे याद रखिएगा क्रमोन्नत नहीं किया गया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए is a incorrect. ठीक है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दो बड़ी खास बातें हो गई है, एक तो नगर निगम और एक आपके नगर परिषद। आप पिछले शिक्षक के एग्जाम उठाकर देखेंगे तो आपको इस प्रकार से क्वेश्चन मिलेगा, कांग्रेस सरकार के समय कौन सी नवीनतम नगर पालिकाएं बनी थी, ऐसे क्वेश्चन थे करंट में, तो ये आगामी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला है कल्चर कारवा कला उत्सव 2024 का जो आयोजन है वो कहां किया गया? लीजिए, कौन सा है? कल्चरल, कल्चरल कारवा कला उत्सव। सबसे पहले तो ये जो उत्सव है ये कब आयोजित किया गया, तो याद रखिएगा दो दिवसीय था वे, 31 अगस्त से लेकर याद रखिएगा 1 सितंबर, 31 अगस्त से लेकर 1 सितंबर 2024, दो दिवसीय ये जो कारवा कला उत्सव है इसका जो आयोजन है वो आपके किया गया था जवाहर कला केंद्र जयपुर में, याद रखिएगा। कहां पर किया गया था?
जवाहर कला केंद्र जयपुर। इसीलिए एक बार आरएसएसबी बोर्ड ने एक क्वेश्चन भी पूछ रखा है कि राजस्थान में सर्वाधिक सांस्कृतिक या संगीत से संबंधित जो भी कार्यक्रम होते हैं वो सर्वाधिक कहाँ आयोजित होते हैं? इसी जवाहर कला केंद्र में, याद रखिएगा। तो दो प्रकार के क्वेश्चन यहां से और बनते हैं। एक तो यह है कि जवाहर कला केंद्र की स्थापना कब हुई, जवाहर कला केंद्र की, और एक इसके वास्तुकार कौन है। तो दोनों में से एक आपको बताना है। आप बताइए इसकी स्थापना कब हुई। इसके जो वास्तुकार हैं वो है, याद रखिएगा, चार्ल्स कोरिया। जवाहर कला केंद्र के वास्तुकार कौन है? याद रखिएगा चार्ल्स कोरिया। आपको ये बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई है, बताइएगा जवाहर कला केंद्र की स्थापना कब हुई, एक ये बता दीजिए। और एक जयपुर के अंदर आपको पता हो तो रविंद्र मंच भी है, इसकी स्थापना भी कब हुई बताइएगा, दोनों की स्थापना। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी is correct answer, याद रखिएगा जयपुर। लीजिए अगला क्वेश्चन, अगला है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव रूप से न्यूजीलैंड में भाग लेने हेतु राजस्थान से नामित व्यक्ति कौन है, बताइए। वैसे यहां पर जो बात है वो हो रही है आपके बारहवें, वैसे आपने पेपर में पढ़ा होगा समाचार पत्र में, बारहवें यूथ कॉमनवेल्थ, ठीक है, हाँ, पार्लियामेंट्री एसोसिएशन, एसोसिएशन ये कहां पर, याद रखिएगा न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड के अंदर। इसमें भाग लेने हेतु राजस्थान से जो नामित व्यक्ति हैं वो कौन है, ये आपसे पूछा जा रहा है। क्योंकि ये जो है इसका जो आयोजन है वो 31 अगस्त से 6 सितंबर 2024, इसमें राजस्थान से जो नामित व्यक्तित्व हैं वो कौन-कौन से हैं आपसे पूछा जा रहा है। जैसे यहाँ ऑप्शन में देखिए अशोक चारण है, हुकुमचंद जैन है, अभिनव सिंह है या सलोनी वर्मा है। तो आप कहेंगे सर इसके अंदर हमारे राजस्थान के दो कौन-कौन से, एक तो याद रखिएगा अभिनव सिंह, अभिनव सिंह जिनका संबंध है याद रखिएगा धौलपुर से। तो एक तो ये आपके सामने यहां पर ऑप्शन में दे रखा है। एक नाम और याद रखिएगा उदय सिंह अजमेर, उदय सिंह अजमेर। ठीक है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ हो जाएगा, option number C is a correct answer. तो याद रखिएगा बारहवें युद्ध कॉमनवेल्थ, हाँ, पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कहां पर? न्यूजीलैंड। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला है राजस्थान सरकार द्वारा किस योजना का समावेशन लाडो प्रोत्साहन योजना में करने की घोषणा की गई है? प्रश्न पढ़िएगा, राजस्थान सरकार द्वारा किस योजना का समावेशन लाडो प्रोत्साहन योजना में करने की घोषणा की गई है? I am शक्ति आपको पता हो तो एक I am शक्ति उड़ान योजना, महिलाओं को सैनिटरी नैपकिन दिए जाते हैं। एक है राजश्री योजना, एक है उड़ान योजना, एक है आपके शुभ लक्ष्मी योजना। यानी कि राजस्थान सरकार द्वारा किस योजना का समावेशन लाडो प्रोत्साहन योजना में करने की घोषणा की गई है? यानी कि समावेशन का मतलब समझिए विलय करेंगे। देखिए राजस्थान के अंदर एक योजना चली आ रही थी, नाम है राजश्री योजना। कौन सी योजना है? राजश्री योजना। वैसे आप देखेंगे तो राजश्री योजना की जो शुरुआत है वो हुई है आपके 1 जून 2016, याद रखिएगा 1 जून 2016 से राजश्री योजना की शुरुआत हुई। इसका उद्देश्य क्या था? आप कहेंगे सर राजश्री योजना का इसका उद्देश्य था महिला सशक्तिकरण, और फिर दूसरी महत्वपूर्ण ये लैंगिक जो समानता है उसको बढ़ावा देना, बालिकाओं का समग्र विकास, और इसके तहत प्रोत्साहन राशि दी जाती थी। राजश्री योजना के तहत जो प्रोत्साहन राशि है वो दी जाती थी। अब आप कहेंगे सर इसके तहत कुल कितनी प्रोत्साहन राशि दी जाती थी? याद रखिएगा पचास हजार। कितने? पचास हजार। और ये जो पचास हजार है ये छह किस्तों में जाते थे, छह किस्तों के अनुसार। लेकिन अभी सरकार ने ये कह दिया है कि अब ये जो राजश्री योजना है, इसी राजश्री योजना का जो विलय है, समावेशन जो है, यहां पर शब्द दे रखा है समावेशन या फिर जो विलय है वो किया जाएगा कौन सी योजना में? तो एक योजना आपको पता है लाडो प्रोत्साहन योजना शुरू हुई थी 1 अगस्त को। तो इसका जो विलय है वो किसमें करेंगे? लाडो प्रोत्साहन योजना। और ये जो लाडो प्रोत्साहन योजना है याद रखिएगा इसकी जो शुरुआत है वो अभी तो हुई थी 1 अगस्त 2024, और ये जो विलय है 1 सितंबर 2024।
याद रखिएगा। अब आप कहेंगे सर चलो राजश्री योजना में प्रोत्साहन राशि पचास हजार थी और छह किस्तों में, अब लाडो प्रोत्साहन योजना में क्या है? याद रखिएगा इसके अंदर बालिका के जन्म से लेकर 21 वर्ष की आयु तक उसे सात किस्तों के माध्यम से एक लाख रुपए की सहायता। लाडो प्रोत्साहन योजना के अंदर क्या है? बालिका के जन्म से 21 वर्ष तक याद रखिएगा सात किस्तों में कितने? एक लाख रुपए, एक लाख रुपए की सहायता। वो योजना है कौन सी? लाडो प्रोत्साहन योजना। तो आपको याद रखना है विशेष तौर पर कि राजस्थान सरकार द्वारा ये जो राजश्री योजना है, इस राजश्री योजना का जो समावेशन यानी कि जो विलय है वो लाडो प्रोत्साहन योजना में करने की घोषणा की गई है आपके कब? एक सितंबर 2024। ठीक है, तो राजश्री योजना का विलय किसमें हो रहा है? लाडो प्रोत्साहन योजना। ठीक है, बड़ी इंपॉर्टेंट योजना है, याद रखिए। और इससे पहले आपको पता हो तो 1 सितंबर 2024 को जो सरकारी विद्यालयों के अंदर कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के विद्यार्थियों को जो दूध वितरण किया जाता था वो योजना बंद कर दी है, ये जरूर ध्यान रखिए। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जहां पर राजश्री योजना और याद रखिएगा लाडो प्रोत्साहन योजना दोनों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके अलावा ये याद रखिएगा कि राजस्थान से कौन से व्यक्ति नामित हुए हैं यहाँ पर। उसके अलावा ये आपके कारवां कला उत्सव अच्छा क्वेश्चन बन सकता है करंट के हिसाब से। उसके अलावा नगर परिषद में और यहाँ नगर निगम की बात हुई। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे बड़े महत्वपूर्ण क्वेश्चन जहां पर हमने इन महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में चर्चा की। ठीक है।